व्हाट्सएप ने भारत में बंद किए 20 लाख से ज्यादा अकाउंट्स। नमस्कार, मैं हूं सुनीता और आप देख रहे हैं DNP India. दोस्तों, मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप ने अगस्त महीने में भारत में 20 लाख से ज्यादा व्हाट्सएप अकाउंट्स को बंद किया है और ये कार्रवाई भारत के IT नियम और व्हाट्सएप की सेवा शर्तों के उल्लंघन करने वाले अकाउंट्स के खिलाफ की गई है। और ये जानकारी मंगलवार को जारी की गई व्हाट्सएप की मंथली कंप्लायंस रिपोर्ट में सामने आई है। तो दोस्तों, क्या है ये पूरा मामला? आखिरकार व्हाट्सएप ने इन 20 लाख से ज्यादा अकाउंट्स को क्यों बंद किया है और ये कार्रवाई आखिरकार किस आधार पर की गई है, ये तमाम जानकारियां आज इस वीडियो में हम आपको देंगे। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल DNP India को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमारी वीडियोस को भी लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, इस रिपोर्ट के माध्यम से डालते हैं इस पूरे मामले पर एक नजर। व्हाट्सएप ने भारत में 16 जून से 31 जुलाई तक 3 लाख अकाउंट्स को बंद किया था और ये कार्रवाई 594 शिकायतों के आधार पर की गई थी। दुनिया भर में दुरुपयोग के मामलों पर व्हाट्सएप औसतन हर महीने 80 लाख अकाउंट्स को बैन करता है। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि आखिरकार ये कार्रवाई किस आधार पर की गई है। बिना अनुमति के ऑटोमेटेड या बल्क मैसेजेस भेजे जाने की वजह से 20,70,000 अकाउंट्स पर बैन लगाया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अगस्त के दौरान व्हाट्सएप को 420 शिकायतें मिली थी, जिसमें अकाउंट सपोर्ट की 105, बैन अपील की 222, प्रोडक्ट सपोर्ट की 42, सिक्योरिटी की 17 और दूसरी सपोर्ट की 34 शिकायतें शामिल थी। दोस्तों, व्हाट्सएप के प्रवक्ता ने बताया कि यूजर सिक्योरिटी रिपोर्ट में शिकायतों की जानकारी दी गई है। प्लेटफॉर्म के दुरुपयोग को रोकने के लिए व्हाट्सएप अपनी कार्रवाई जारी रखेगा। हमारा ध्यान प्लेटफॉर्म पर स्पैम और अनचाहे मैसेजेस को रोकने पर है। दोस्तों, व्हाट्सएप ने अपने सपोर्ट पेज में बताया है कि वो शिकायत चैनल के माध्यम से यूजर की शिकायतें दर्ज करता है। मैसेजिंग ऐप प्लेटफॉर्म पर हार्मफुल बिहेवियर को रोकने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स और रिसोर्सेज का इस्तेमाल करता है। दोस्तों, भारत के IT नियम क्या कहते हैं इसके बारे में भी जान लेते हैं। भारत सरकार ने 26 मई को नए IT नियम लागू किए थे। इन नियमों के मुताबिक 50 लाख से अधिक यूजर वाले किसी भी डिजिटल प्लेटफॉर्म को हर महीने कंप्लायंस रिपोर्ट पब्लिश करना जरूरी है। इस रिपोर्ट में मिली शिकायतों और उनके आधार पर हुई कार्रवाई की जानकारी देनी होगी। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि क्या यूजर की जानकारी व्हाट्सएप पढ़ता है या नहीं। व्हाट्सएप ने इस बात पर जोर दिया है कि वो किसी भी यूजर के मैसेजेस को नहीं पढ़ता है। ये एक end to end encrypted platform है, इसमें यूजर की जानकारी सुरक्षित है। प्लेटफॉर्म कार्रवाई के लिए उपलब्ध अनएनक्रिप्टेड जानकारी पर निर्भर करता है। इसमें user report, profile photo, group photo और ग्रुप डिस्कशन शामिल है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये जानकारी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसी ही वीडियोस के लिए देखते रहिए DNP India.